दुरे में हुई एक अनुखी शादी समय चर्चा का विशे बनी है तीन साल के दोस्ती के बाद योतिव और शर्वेश की शादी अलग तरीके से हुई है जिसके बारे में सुनकर सबको हैरानी है आप भी देखे कैसी है यह शादी हर कोई अपनी शादी को यादगार बनाने के लिए सपने भी देखता है और तयारियां भी करता है महंगे महंगे मैरिज पैलेस, होटलो और यहां तक कि शादी के लिए देश विदेश का भी रुक किया जाता है और जब love marriage हो तो शादी की excitement और ज्यादा बढ़ जाती है लेकिन आज हम आपको एक ऐसी अनोखी शादी की खबर दिखा रहे हैं जिसके लिए ना तो खर्च हुआ और ना ही तैयारियां लेकिन फिर भी ये शादी बन गई यादकार जरा देखिए इस मुस्कुराते जोडे को जिनकी शादी हुई है पुलिस स्टेशन में जी हाँ संगरूर के पुलिस स्टेशन में दरसल हुआ यूँ कि ज्योती और सर्वेश पिछले तीन साल से एक दूसरे के अच्छे दोस्त थे शादी से दो दिन पहले जोती अपने काम से वापिस घर जा रही थी कि उसको सांस लेने में दिक्कत होने लगी जिसके बाद उसने सर्वेश को फोन किया जो उसे होस्पिटल ले गया जिसके बाद जब वो जोती को उसके घर चोड़ने गया तो उसकी मा ने जोती को घर में रहने से मना कर दिया सरवेज जोती को अपने घर ले गया जिसके बाद ये मामला पुलिस स्टेशन तक पहुंचा उननानी वी कहता वी तुजाज इत्त हो एंगी ये अपने करे लागी से में ना देकार देगाने भी अशी वियातों भी ना कि मेरा खलाने भी पहला मैरेश करवादन ये ये रखलाने भी ये ये ठाने चले लागी से गे इस कपल की शादी संभव तब हुई जब धूरी पुलिस स्टेशन के इंचार्ज दर्शन सिंग ने दोनों के परिवार को समझाया और पुलिस थाने में ही वर्माला की रस्म करवाई जिसके बाद इस जोड़े ने गुर्द्वारा साहिब जाकर बाकी की रस्मे पूरी की मेरे मेरे पोड़े आके गए लिए जासी बिल्कुल बहुत पोच्छा जी बहुत बदी है कि ताजी तुसी ने साठी बेना किसे दाई दे तो बेना किसे खर्चे तो साठी मेरज होगी लिए हैरानी हमें भी हुई जब हमने इस शादी के बारे में सुना क्योंकि अक्सर पूलिस्टेशन से लड़ाई जगडे की खबरे आती है रिष्टे तूटने की खबरे आती है लेकिन इस पूलिस्टेशन ने दो दिलों को एक कर दिया जनता टीवी के तरफ से भी जोडे को शादी की हार्दिक बढ़ाई धूरी से जनता टीवी के लिए हर्श कौशल की रिपोर्ट